नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस अगले वीडियो में। ये हमारे हिंदी सीरीज़ का तीसरा वीडियो है और इससे पहले वाला वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा आपको। पिछली वीडियो में हम लोगों ने शब्द के बारे में बात किया था और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे संज्ञा की, संज्ञा और उसके भेदों के। तो संज्ञा किसी जाति, द्रव्य, गुण, भाव, व्यक्ति, स्थान और क्रिया आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं। मतलब जैसे इंग्लिश में होता है ना, noun is a naming word, तो मतलब किसी भी चीज़ के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे पशु है तो ये जाति को प्रदर्शित करता है, सुन्दरता है तो ये गुण को प्रदर्शित करता है, व्यथा है भाव को प्रदर्शित करता है, मोहन किसी व्यक्ति के नाम को प्रदर्शित करता है, दिल्ली स्थान के नाम को प्रदर्शित करता है और मारना एक क्रिया है। ठीक है, तो ये सब संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। अब ये पांच प्रकार की होती है संज्ञा। पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। और सबसे पहले देखिए बात करेंगे हम लोग भाववाचक संज्ञा की। तो जिस शब्द जिस संज्ञा शब्द से पदार्थों की अवस्था, गुण दोष, भाव दशा, धर्म आदि का बोध हो उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो भाववाचक संज्ञा से लोगों के गुण दोष, उनके भाव, उनकी मनोदशा, धर्म, किसी पदार्थों की अवस्था, ये सब का अध्ययन किया जाता है। जैसे है बुढ़ापा, तो बुढ़ापा व्यक्ति की अवस्था, ये दशा है एक तरह की, तो ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। मिठास है तो मिठास पदार्थों की अवस्था, अब जैसे कोई पदार्थ है, शक्कर है तो मीठा लग रहा है, तो उसकी अवस्था को व्यक्त किया तो ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। उसके बाद है समूहवाचक संज्ञा। समूहवाचक संज्ञा को देखिए, जब किसी संज्ञा शब्द से वस्तु या वस्तु के समूह का बोध होता है उसे समूहवाचक संज्ञा कहते हैं। तो जिस संज्ञा से समूह का बोध हो, जैसे लगे कि कोई समूह है तो उसे समूहवाचक संज्ञा। जैसे परिवार, परिवार लोगों का एक समूह हो गया, मम्मी पापा भाई बहन, इसका समूह हो गया परिवार। कक्षा है तो विद्यार्थियों का समूह है। सेना में कई सारे आर्मियों का समूह है सेना। भीड़ है तो भीड़ में पब्लिक होती है तो वो भीड़ भी समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा। अब देखिए द्रव्यवाचक संज्ञा, जब किसी संज्ञा शब्द से किसी द्रव्य का बोध हो, द्रव्य मतलब मैटर, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे पानी, तो पानी द्रव्य है ना, तो इससे हम लोग को ये द्रव्यवाचक संज्ञा हो गया। लोहा है, ये भी द्रव्य है। तेल है, घी है, दाल, ये सब द्रव्य है।
उसके बाद जातिवाचक संज्ञा। तो जिस शब्द से किसी प्राणी या वस्तु की समस्त जाति का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे घोड़ा है तो घोड़ा घोड़ा में भी कई तरह के घोड़े होते हैं ना, तो ये उसकी जाति का बोध हो गया। फूल है तो फूल में पूरी जाति का, अब ये नहीं कहा गया है कि गुलाब का फूल है कि कमल का फूल है, मतलब फूल एक जाति हो गया। मनुष्य है तो मनुष्य में भी होता है ना कि मनुष्य में राम है कि श्याम है, ये सब नहीं, बस मनुष्य बोल दिया। तो जब जाति का बोध हो तो वो जातिवाचक संज्ञा होता है। अब देखिए ये है लास्ट वाला है व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु के नाम का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। अब जैसे जाति होती है और जाति में जो व्यक्ति विशेष होता है, जो विशेष चीज़ होती है ना, वो होती है व्यक्तिवाचक संज्ञा। जैसे जयपुर है तो जयपुर हम लोग अगर शहर बोले तो जातिवाचक संज्ञा हो गया, लेकिन अगर शहर में भी जयपुर बोल दिए तो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गया। दिल्ली है, ये भी व्यक्तिवाचक संज्ञा। भारत, जिसे अब देश हो गया जातिवाचक और भारत हो गया व्यक्तिवाचक। रामायण, अमेरिका, राम, तो ये सब व्यक्तिवाचक संज्ञा के बारे में अंतर्गत आते हैं। तो उम्मीद है कि आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। ये सब छोटी छोटी बातें हैं, आप लोग को तुरंत समझ में आ जाएंगी। बस इसको मन में बैठा के इसको अच्छे से रिवीजन एक बार कर लेंगे तो एकदम अच्छे से समझ में आ जाएगा। एग्ज़ाम में यही पूछता है कि राम व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा कि जातिवाचक के, तो आपको ये बताना होगा। तो इसका ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब आगे की बातें अगली वीडियो में करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।